सो हे आप सभी को नमस्कार, this is notebook buddy, एक नए वीडियो के साथ अपन फिर से हाजिर है। I hope you people are doing great. तो यार बहुत लोग मुझसे बोल रहे थे कि अभी तक आपने JCECE Counselling पे कोई भी वीडियो नहीं बनाया। इनफैक्ट मैं किसी भी टॉपिक पे अभी कोई वीडियो नहीं बना रहा हूँ एंड उसके पीछे वजह यह है कि I am in my final year of my engineering and already मेरा जो प्लेसमेंट सीजन है वो शुरू हो चुका है। सो उसी वजह से बैक ऑफ the head बहुत कुछ चलते रहता है प्लेसमेंट रिलेटेड। तो उसी वजह से टाइम नहीं मिलता है एंड अगर टाइम होता भी है तो मैं उसे प्लेसमेंट रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं प्रेपरेशन एंड ऑल में इन्वेस्ट करना ज़्यादा बेटर समझ रहा हूँ अभी के लिए। सो that's the reason मैं अभी फ़िलहाल कोई वीडियोस नहीं बना रहा हूँ। चैनल मैंने बंद नहीं करा है। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि आपने यूट्यूब छोड़ दिया है, तो चैनल बंद नहीं है, बस कुछ वक्त के लिए मैं वीडियोज़ अभी कम डाल रहा हूँ। तो उसी रिगार्डिंग बहुत स्टूडेंट्स मुझसे बोल रहे थे कि आपने अभी तक JCECE Counselling पे कोई भी वीडियो नहीं बनाया एंड मुझे भी ये फील हुआ क्योंकि इस चैनल का जो मैक्सिमम एंगेजमेंट है वो मुझे JCECE Counselling के थ्रू मिला है, through BIT Sindri, through JCECE counselling. तो जो मेरे झारखंड के पब्लिक है वो डिमांड कर रहे हैं कि आप कुछ वीडियो बनाइए JCECE Counselling पे। JCECE Counselling ऑलरेडी शुरू हो चुका है। सो I don't know ये वीडियो आपको कितना हेल्प करेगा, बट मैं आपको एक सबसे पहले JCECE Counselling पे एक ब्रीफ डिटेल्स से देता हूँ लेआउट की इसमें होता क्या है। तो सबसे पहले JCECE Counselling के थ्रू आप एडमिशन ले सकते हो झारखंड गवर्नमेंट के अंडर जो कॉलेजेस आते हैं, इसमें से गवर्नमेंट कॉलेज सिर्फ आपका एक ही है BIT Sindri, and जो बाकी के रिमेनिंग कॉलेजेस है रामगढ़ हो गया, फिर हजारीबाग, सो इन कॉलेजेस में आप एडमिशन ले पाओगे थ्रू JCECE Counselling. अब JCECE कोई भी सेपरेट एग्जाम नहीं कंडक्ट करता। जो भी जिन भी स्टूडेंट्स ने जेईई मेन दे रखा है वो सभी लोग एलिजिबल है। And if you are from Jharkhand, क्योंकि यहाँ पे अगर आपके पास झारखंड का डोमिसाइल नहीं है, you can't apply for JCECE counselling. So if you are a student who has appeared for JEE main and you're from Jharkhand, you have a domicile of Jharkhand, you can apply for JCECE counseling and take admission in these colleges. So ये रहा पहला चीज़। उसके बाद आते हैं दूसरे पे। JCECE Counselling जो है ये आपका JEE main का मार्क्स लेता है। JEE main का आपका जो भी रैंक एंड मार्क्स है उसके बेसिस पे एक सेपरेट काउंसलिंग कंडक्ट करवाता है, जिससे आपका एडमिशन होता है इन कॉलेजेस में, BIT Sindri, Hazaribagh, Ramgarh and जो भी बाकी के रिमेनिंग कॉलेजेस हैं। अब इसमें आपका रैंक एंड मार्क्स यूज होता है एंड इस बेसिस पे एक स्टेट रैंक लिस्ट प्रिपेयर किया जाता है, यानी कि जो भी आपका ऑल इंडिया रैंक रहता है JEE main में, उसके बेसिस पे आपका एक स्टेट रैंक लिस्ट प्रिपेयर किया जाता है, स्टेट मेरिट लिस्ट। एंड उस स्टेट मेरिट लिस्ट के बेसिस पे आपका काउंसलिंग राउंड शुरू होता है, यानी कि काउंसलिंग करवाया जाता है into these colleges. So JCECE basically दो फॉर्म निकालता है इस काउंसलिंग प्रोसेस में।
पहला जो फॉर्म है वो आपका स्टेट रैंक लिस्ट प्रिपेयर करने के लिए यूज़ होता है, एंड जो सेकेंड फॉर्म है, वंस आपका ये जो स्टेट रैंक लिस्ट है वो आ जाता है, फिर सेकेंड फॉर्म रिलीज करता है JCECE, and इस फॉर्म के थ्रू आपका Choice Filling एंड जो बाकी का काउंसलिंग का प्रोसेस है वो सारे कंडक्ट होते हैं थ्रू the second form. इस साल का जो पहला फॉर्म है जिसके थ्रू आपका स्टेट रैंक लिस्ट प्रिपेयर होता है वो ऑलरेडी आ चुका है एंड आपका जो स्टेट रैंक लिस्ट है वो ऑलरेडी प्रिपेयर हो चुका है। So I not go into that. आते सेकेंड फॉर्म पे, तो जो सेकेंड फॉर्म है उसके थ्रू आप Choice Filling एंड जो काउंसलिंग का जो बाकी का रिमेनिंग प्रोसेस है वो आप कर सकते हो through by filling the second form. अब ये जो सेकेंड फॉर्म है ये भी आ चुका है, JCECE ने ये सेकेंड फॉर्म को भी रिलीज कर दिया है एंड 26 से लेकर 3 अक्टूबर तक का आपके पास टाइम है, यानी कि 26 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर तक आपके पास टाइम है to fill this form. Delay ना करें क्योंकि JCECE में आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि JCECE आपका जो डेडलाइन है वो एक्सटेंड करे like other examinations. JCECE deadlines को लेके बहुत स्ट्रिक्ट है एंड कब टाइम पार हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। सो डेडलाइन मिस ना करें। 3 अक्टूबर लास्ट डेट है टू फिल the form. ये आपका Choice Filling का फॉर्म है एंड इस फॉर्म को आप तभी भर सकते हो जब आपके पास ऑलरेडी स्टेट रैंक लिस्ट है, यानी कि तभी आप ये फॉर्म भर पाओगे जब आपने पहला जो फॉर्म है वो भरा है एंड पहले फॉर्म के थ्रू आपको एक रैंक अलॉट किया गया है। So that's the condition. So once you fill this form आपको पैसा पे करना है एंड जो भी पैसा वगैरह वो नोटिस में ऑलरेडी मेंशन्ड है। नोटिस का लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। I hope आप लोगों के पास नोटिस ऑलरेडी होगा बट स्टिल मैं नीचे डाल दूंगा एंड आपको अपने स्क्रीन से भी कहीं ना कहीं दिख रहा होगा। सो आपको फॉर्म भरना है, आपको पैसा पे करना है, आपको चॉइस फिल करना है। अब चॉइस फिलिंग वगैरह कैसे करना है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। पिछले 2-3 सालों में मैंने काफ़ी वीडियो बनाया है JCECE Counselling पे एंड जितने भी सारे डाउट्स एंड क्वेरीज होते हैं काउंसलिंग पे उन सभी को मैंने कवर करा है। तो उन सभी वीडियोस का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप सभी लोग जाके देखिए। एंड फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो और you can get in touch with me. मैं लिंक्डइन पे हूँ, मैं इंस्टाग्राम पे हूँ, मैं फेसबुक पे हूँ एंड सारे के लिंक्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं। सो आप ये सेकेंड फॉर्म को आप लोग भर लेना, आपको पैसा पे करना है, आपको Choice Filling करना है। सो Choice Filling करने के बाद जो आपका राउंड 1 का रिजल्ट है वो 10 अक्टूबर को आएगा एंड 10 से लेकर 15 तक का आपके पास टाइम है to complete all the remaining admission process. अब बहुत लोग मुझसे ये पूछ रहे हैं कि फॉर्म में सिर्फ राउंड 1 के बारे में जिक्र किया गया है, जो राउंड 2 एंड राउंड 3 का कोई भी जिक्र नहीं है इस नोटिस में जो कि JCECE ने अपलोड करा है। तो यार पिछले साल भी यही सेम हुआ था, नोटिस में सिर्फ राउंड 1 मेंशन किया गया था but still round 2 and round 3 conduct हुआ था बाद में। तो होता क्या है कि JCECE round 1 के बाद एनालाइज करता है कि कितने सारे सीट्स रिमेनिंग है एंड सीट मैट्रिक्स वगैरह क्या बचा हुआ है, उसके बेसिस पे round 2 and round 3 conduct करवाता है। बट आप लोग 100% मान के चलिए कि राउंड 2 एंड राउंड 3 होने वाला है, क्योंकि पॉसिबल नहीं है कभी कि राउंड 1 में किसी भी कॉलेज के जो सारे सीट्स है वो फिल हो जाए। सो राउंड 2 एंड राउंड 3 आपका होने वाला है। It's just that कि उनका जो डिटेल्स है, उनका जो नोटिस है वो बाद में आता है। सो I hope ये बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि राउंड 2 एंड राउंड 3 कब होने वाला है। So that's the thing, round 1 के बाद आपका नोटिस वगैरह आता है for round 2 and round 3। तो यार मैं फिर से एक बार डेट्स को रीइटरेट कर देता हूँ। आपके पास 26 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर तक का टाइम है to fill the choice filling form. इस फॉर्म को भर के आपको अपने प्रायोरिटी के हिसाब से चॉइस फिलिंग कर लेना है, ब्रांच क्या लेना है, किस कॉलेज में लेना है, तो उसके हिसाब से आप भर लें। इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है आपको कैसे क्या करना है, अगेन लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो चॉइस फिलिंग करने के बाद जो राउंड 1 के रिजल्ट्स है वो 10 अक्टूबर को आने वाला है। 10 से लेके 15 तक का आपके पास टाइम रहेगा to complete your admission process in the जो भी आपको कॉलेज एंड ब्रांच अलॉट हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपको एडमिशन कर लेना है इस गिवन पीरियड में। And once the round 1 completes, round 1 जैसे ही खत्म होता है उसके बाद JCEC depending on the number of seats and जो भी सीट मैट्रिक्स रहेगा उसके बेसिस में round 2 and round 3 conduct करवाती है। So that's everything about JCECE counselling. तो यार ये मैंने एक जिस्ट में डिटेल्स दे दिया अबाउट JCECE Counselling. फिर भी अगर आपको कुछ भी डाउट या क्वेरी है या फिर आप कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो विद the website या एनीथिंग रिगार्डिंग काउंसलिंग या फिर कोई भी आपको डाउट या इशू है, आप पूछ सकते हो, आप comment कर सकते हो और you can reach out to me on my social media handles, Instagram, LinkedIn and Facebook, जिनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. Promise नहीं करूंगा कब वीडियो आने वाला है नेक्स्ट, बट मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay motivated and मचाते रहो। बाय।